भोजन की शुद्धि की जितनी भी बातें हैं वो इसलिए है कि हमारा शरीर शुद्ध रहे, अंतःकरण शुद्ध रहे, रजोगुण तमोगुण हावी न हो, शरीर मन बुद्धि इंद्रियां शांत रहे। बस यही बात ख़त्म नहीं हो जाती, शांत हो गई। ये वैसे ही है जैसे किसी बच्चे को स्कूल जाने के लिए हमने जूते भी पॉलिश करके पहना दिए, टाई भी बढ़िया सी लगा दी, ड्रेस भी उसको पहना दी और कंघी भी कर दी, बाल भी लगा दिया, तेल भी लगा दिया, क्रीम भी लगा दी, सब कुछ कर दिया और उसको स्कूल नहीं भेजा। ये वैसे ही है, भोजन की शुद्धि कर ली और भजन नहीं किया। भोजन की शुद्धि, शरीर की शुद्धि इसलिए है कि हमारे मन की चंचलता कम हो जाए, समाप्त हो जाए और हम भजन करें। ठीक है, आपने केवल भोजन की शुद्धि कर ली, ड्रेस पहना दी और बच्चे को घर पे बैठाए रखा, इसमें हानि कुछ नहीं है, लेकिन प्राप्त क्या होगा? उस ड्रेस, टाई और आईडी कार्ड पहनाने का लाभ क्या होगा? नुकसान कुछ नहीं होगा। क्या नुकसान होगा? आई कार्ड पहना के घर में बैठाइए बच्चे को, नुकसान कुछ नहीं है, लेकिन प्राप्त कुछ नहीं होगा। इसलिए ये जो ऊपर लिस्ट है, भादों में दही मत खाओ, आश्विन में दूध मत खाओ, कार्तिक में दाल मत खाओ, ये सब इसलिए नहीं खाओ कि इनके द्वारा जो जो इन मास में विकार होता है वो विकार ना हो, और वो विकार न होने से हम अधिक से अधिक भजन कर पाए। और भजन में वही है, जप सर्वोपरि है, हरिनाम जप, परिक्रमा है, तुलसी सेवा है, दीपक दान है, तुलसी को ठाकुर के सामने दीपदान है, श्रवण है, अध्ययन है, भूमि शयन है, जो भी है वो भजन का कोई भी हो, तो भजन के अंग को जो आपको अच्छा लगे, परिक्रमा है, भजन करना ही मुख्य अंग है। एक मिनट को आप इतने सात्विक हो चुके हैं, आप परिपक्व हो चुके हैं, तो आप भले ही दाल खा लें, यदि आपका भजन बन रहा है तो दाल आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। ये प्राइमरी लोगों के लिए, जैसे नाले में गंगा जल डालना तो गंगा जल भी नाला बन जाता है, और गंगा गंगा में एक छोटा सा नाला डालना तो नाला भी गंगा जल बन जाता है। उसी प्रकार हमारी स्थिति, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आप तो सभी वैष्णव हैं, विद्वान हैं, आचरणशील हैं, भक्त हैं, भजनानंदी हैं। मेरी स्थिति यह है कि मुझे इन सब चीज़ों का परहेज इसलिए करना पड़ेगा कि नहीं करूँगा तो मेरा चित्त विक्षिप्त होता है, चित्त विक्षिप्त होने से भजन नहीं हो पाता है। तो ये सब पालन करके और हम अधिक से अधिक भजन करें। चातुर्मास्य का उपदेश भजन करना ही है, न कि दाल दूध दही छोड़ना है। ये भ्रम है, विशेषकर हमारी माता बहनों में बहुत भ्रम है। वो दाल दूध दही तो छोड़ देती हैं, भजन पर चेष्टा नहीं करती हैं, टीवी देखती रहती हैं, गप लड़ाती रहती हैं, मोबाइल पे बात करती रहती हैं। तो उनसे मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि इनका भी पालन करें। इनके साथ साथ जो हमारा टारगेट है, जो हमारा उद्देश्य है भजन, भजन के किसी भी अंग को, जो अंग अच्छा लगता है, श्रवण करें, कीर्तन करें, नाम जप करें, सेवा करें, पूजा करें, उस पर ज़्यादा ध्यान दें। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
हरि बोल हरि बोल हरि बोल।